हमें एचआरडी मिनिस्ट्री इनाम दे रही है, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान भी मेरे को पुरस्कृत कर रहा है, शिरोमणि साहित्यकार हिंदी के तौर पर भाषा विभाग ने भी एक लाख रुपए का इनाम मुझे दिया 2006 में।
जी। जी।
ये सारे दायित्व जब मेरे जैसे व्यक्ति को हाथ में आते हैं तो मुझे लगता है कि मुझे और जिम्मेदारी के साथ काम करना है, गंभीरता के साथ काम करना है।
जी। जी।
हमने नए लेखकों को आगे लेकर आना है, इनको जो भूली हुई कीमतें हैं, मान मर्यादाएं हैं, उनके बारे में बताना है।
जी। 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 आज के दौर में जो कुछ छप रहा है और बिक रहा है, उसकी क्या फ़िक्र है आपको?
कुछ हमारे लेखकों ने बाजार को बिगाड़ दिया है।
जी। जी।
उनको या तो आत्मविश्वास नहीं है कि हमारे लेखन में दम खम है, वो अपनी कृतियां पैसे देकर प्रकाशकों से छपवाते हैं।
जी। जी। जी, जी।
हमें अपने मेहनत का, समय का, खून पसीने का मूल्य यदि नहीं मिलता तो हमारे लेखन की सार्थकता क्या रह गई है।
जी। बिल्कुल, तो आज की जो युवा पीढ़ी है, उनका अ, किस तरह से आप मार्गदर्शन करना चाहेंगे, जो इस रचनात्मक जगत में कदम रखना चाहते हैं?
मेरे मार्गदर्शन से तो युवा पीढ़ी सुधरे या ना सुधरे, लेकिन उनको आदत ऐसी बनानी पड़ेगी कि वे किताबों के पास जाएं, पत्रिकाओं के पास जाएं, अखबारों से लाभ उठाएं।
जी। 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 जी।
संडे के रविवार के जो एडिशन हैं उनमें जो विचार तत्व आता है, आर्टिकल आते हैं, लेख आते हैं, उनको पढ़ें, नोट्स बनाएं।
जी। जी, जी। जी। जी।
एक लक्ष्य के साथ आगे आना है। ये नहीं कि जहां हम फिसल गए तो नीचे गर्त की तरफ जाते ही गए, जाते ही तरह।
जी। डॉक्टर मानव, आपने अपने कीमती विचार हमारे साथ बांटे, अपने साहित्य के बारे में, अपनी लेखनी के बारे में भी हमसे चर्चा हुई और बहुत अच्छा मार्गदर्शन भी आपने उस युवा पीढ़ी के लिए किया जो इस साहित्य में या रचना से जुड़ना चाहते हैं। आपकी अ, अच्छी सेहत और लंबी उम्र की हम दुआ करते हैं और हम चाहेंगे कि एक खूबसूरत सा पैगाम आप हमारे दर्शकों के लिए जाते-जाते ज़रूर दें।
कि घर रहेंगे हम ही उनमें रह ना पाएंगे, घर रहेंगे हम ही उनमें रह ना पाएंगे, समय होगा हम अचानक बीत जाएंगे।
जी। घर रहें जी। जी।
और दूसरा है कि नफरतों का सफ़र एक कदम दो कदम, नफरतों का सफ़र एक कदम दो कदम, हम भी थक जाएंगे, तुम भी थक जाओगे।
एक कदम और दो कदम। बहुत-बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर मानव कि आपने अपने बेशकीमती वक्त में से कुछ वक्त हमारे इस कार्यक्रम के लिए निकाला। रचना के अगले कार्यक्रम में हम एक बार फिर से एक नई शख्सियत के साथ आपके साथ भेंट करवाएंगे, एक कुछ नए रंग के साथ, नई यादों के साथ और नई बातों के साथ। आपसे फिर अगली मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं कमलेश गुप्ता आपसे इजाज़त चाहती हूँ। नमस्कार।